हुआ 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 हेलो गाइज मेरा नाम है दीवाकर कामत आज हम सेखेंगे बेसिक पार्ट्स ऑफ कॉंप्यूटर इसमें आते हैं स्पिकर प्रिंटर मौनिटर commerce कीबोर्ड माऊस किछ चीजह हैं यह सीफियोऑows इसको कॉंपेटर का ब्रेंट भी कहा जाता है स्थेंट्र पषिएन्ट जो कंपेटर का सबसे महताफुर्न हिस्साब हाग पास आए जानते हैं कैसे और कितने पार्ट्स होता हैं CPU के अंदर कुछ इस तरह के पाथ होता है Motherboard, Soundcard, Video Card, WAM, Fan, Processor, Power Supply, Casing, CD, DVD, Hard Dix एंड उसका Cabinet जो यह आए जानते हैं Keyboard के बारे में Keyboard के उपरे हिस्सा, Functions की, Just उसके साइड, Control Keys, E-Rack को Control Keys कहते है उसके नीचे, Shift, Control, Windows, Alt को Control Keys कहते है फिर, Word, Numbrick में, उसको Numbrick कहते है नीचे, Navigations Keys चलिए जानते हैं माउस के बारे माउस में Left Click, Right Click, Scroll Button, Scroll Wheels और USB Connector होते हैं जिससे माउस की Cursors काम करते हैं Dear Friends, ये है वायरलेस माउस माउस वैसे ही होते हैं बट ये वायरलेस होता है इसके साथ एक एड़प्टर आता है जो CPU में लगा जाता है और विससे वायरलेस माउस चलती है ये है प्रिंटर एक लेजर प्रिंटर है जिससे Xerox, Document, File, Format जो भी जरक्स करना होता है हम कॉम्पेटर के दूर इससे करते हैं जरक्स करना है